Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck triple two. मैं हूं पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज मैं आपके सामने लेकर आई हूं पिक अ पाइल रीडिंग। बट ये पिक अ पाइल रीडिंग जो होनी है आपकी, ये आपकी साईं बाबा के tarot कार्ड से मैं बेसिकली देखूंगी कि आपके लिए क्या गाइडेंस आती है, ठीक है ना, और साईं बाबा आपको क्या गाइड करना चाहते हैं आपकी सिचुएशन को लेकर। आपके यहाँ पर कोई भी सिचुएशन हो सकती है, तो ये किसी भी एरिया से हो सकता है। आपकी रिलेशनशिप को लेकर गाइडेंस हो सकती है, आपकी कैरियर को लेकर गाइडेंस हो सकती है, ठीक है ना। जैसे भी आपको जो रेजोनेट करे वो आप लीजिएगा और मैं जो जो मुझे कार्ड से लगेगा मैं उसी हिसाब से आपको बताऊंगी, ठीक है ना। गाइस, यहाँ पर आपकी कोई भी सिचुएशन हो सकती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर सेकंड ये कि ये एक general reading होगी, तो आपसे हंड्रेड परसेंट रेजोनेट नहीं करेगा, ठीक है ना। तो आप अगर आप चाहे तो तीनों पाइल दे सक, देख सकते हैं, जो आपसे ज़्यादा रेजोनेट करे आप उसी को लीजिएगा। एंड गाइस, यहाँ पर मैंने जो तीन बुद्धास रखे हैं, आप जिस भी बुद्धा से, जिस भी कलर से, जिस भी पाइल नंबर से ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहे हैं उसे ही सेलेक्ट कीजिएगा। अगर आपको पाइल सेलेक्ट करने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप वीडियो को पॉज करके अपने पार्टनर के बारे में आंख बंद करके सोचें और फिर आंख खोलकर देखें, आपको जो ज़्यादा अट्रैक्ट करे उसे ही सेलेक्ट कीजिएगा, ठीक है ना। आप दोनों पा-, दो पाइल भी सेलेक्ट कर सकते हैं, तीन पाइल भी सेलेक्ट कर सकते हैं, एक पाइल भी सेलेक्ट कर सकते हैं, जो ज़्यादा रेजोनेट करे उसे ही अपनी पाइल समझे, ठीक है ना। वैसे मैं टाइम स्टैम्प्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन दोनों जगह दे दूंगी ताकि आप अपनी सेलेक्ट की हुई पाइल पर आसानी से जा सके, ठीक है ना। एंड गाइस, आप चाहे तो अपनी पाइल टाइम के अकॉर्डिंग भी सेलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि क्या होता है ना, कई बार हम नंबर्स को भी ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं अपनी लाइफ में, ठीक है। और आप पाइल को इंट्यूशंस के अकॉर्डिंग सेलेक्ट करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। आपकी इंट्यूशन जो कहती है आप उसे ज़्यादा, उसके अकॉर्डिंग ज़्यादा करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। चलिए अब स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पाइल, जिन्होंने ये रेड बुद्धा सेलेक्ट किया है। सेकेंड एंड थर्ड पाइल को हम बात अभी साइड में रख देते हैं, ठीक है ना। मैं यहाँ पर सेवन कार्ड्स आपके लिए निकालूंगी, ठीक है, और फिर मैं आपको एक साथ निकालूंगी और फिर उसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी, ठीक है ना। चलिए, अनंत कोटि राजा धीराज योगी राज पर ब्रह्म श्री सच्चिदानंद साईनाथ महाराज की जय हो। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सच सतगुरु साई नमो नमः। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो। यहाँ पे दो कार्ड्स एक साथ आ गए हैं, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पाइल, जिन्होंने ये रेड बुद्धा सेलेक्ट किया है, ठीक है ना। तो आपके लिए साईं बाबा की गाइडेंस आपको दी जाती है। Wait a minute, I think आपको सारे कार्ड्स नहीं दिख रहे हैं।
चलिए, तो आपको सबसे पहले साईं बाबा की तरफ से गाइडेंस दी जाती है कर्मों की शुद्धि, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको साईं बाबा कह रहे हैं, गुरु देवदूत स्वर्गदूत तथा अभिभावक स्वर्गदूत आपके कर्मों की शुद्धि करते हैं। तो आपसे यहाँ पर साईं बाबा कह रहे हैं, आपको ये गाइडेंस दी जा रही है आपके गॉड की साइड से, आपके साईं बाबा की साइड से आपको ये गाइडेंस दी जा रही है कि आपके कर्मों की शुद्धि, अगर आपको आप के सामने कोई सिचुएशन आई है, कोई स्ट्रगल आया है, चाहे वो कैरियर को लेकर आया है, चाहे आपकी रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम आई है ना, तो वो बेसिकली आपके कर्मों की शुद्धि के लिए आई है, ठीक है ना। तो वो उससे आप ये सोचिए कि आपने पास्ट लाइफ में या इस लाइफ में कोई आ, ऐसा कर्म करा था जिस वजह से आपके सामने ये सिचुएशन आई है और उस कर्म की शुद्धि के लिए ही आपके साथ ऐसा हो रहा है। तो इसे आप पॉजिटिव वे में लीजिएगा, ऐसा आपको गाइड किया जा रहा है। दूसरा आपसे कहा जा रहा है उदी की ताकत। मेरे द्वारा दी गई उदी आपके सभी भावनिक तथा शारीरिक व्याधियों को स्वस्थ करेगी। तो यहाँ पर बेसिकली आपसे ये, आपको ये गाइडेंस दी जा रही है कि हो सकता है आप बहुत ज़्यादा ना पेन में हैं, ठीक है ना। तो आ, किसी भी सिचुएशन को हो सकता है गाइस ये, तो आप हो सकते हैं बहुत ज़्यादा इमोशनली भी वीक हो रहे हैं, फिजिकली उस उस चीज़ का ना आपका फिजिकल पे भी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट पड़ रहा है, ठीक है ना। तो उसको आपको स्वस्थ करना है, आपको हील करना है अपने आप को। किसी भी सिचुएशन से आप जूझ रहे हैं ना, तो आपको उस सिचुएशन को के लिए आपको हील होना बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसा बाबा कह रहे हैं। उसके लिए आप उनकी उदी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि उदी में बहुत ज़्यादा शक्ति होती है। तीसरा आपको बाबा गाइडेंस कर रहे हैं जीवन की पुस्तक। ज़िंदगी में कुछ बुरे अध्याय हो सकते हैं, मात्र अच्छे अध्याय आना निश्चित है। तो आप इस बात से ये समझिए कि आपका बुरा वक्त अब ख़त्म होने वाला है, अब अच्छा अध्याय, न्यू चैप्टर स्टार्ट होने वाला है, ठीक है ना। यहाँ पे बाबा आपसे यही बता रहे हैं, इनडायरेक्ट वे में या डायरेक्ट वे में, जैसे आप समझे, ठीक है ना। तो बाबा आपसे बता रहे हैं आपका स्ट्रगल ख़त्म होने वाला है, आपके रिलेशनशिप में आई जितनी भी प्रॉब्लम्स है वो ख़त्म होने वाली है, आपके दुखों का अंत होकर एक सुख वाला नया चैप्टर, न्यू बिगनिंग स्टार्ट होने वाली है, ठीक है ना। शिक्षा, जीवन एक पाठशाला है, शिक्षा ग्रहण कीजिए और ऊंची उड़ान भरिए। तो यहाँ पर बाबा बोल रहे हैं आपसे, इस कार्ड के नीचे से नीचे आया है कि इन दुखों से आपने बहुत कुछ सीखा, ठीक है ना। तो अब आपसे बाबा बोल रहे हैं कि ये एक पाठशाला थी आपकी, ये आपका एक, एक तरह से आपको कुछ सिखाया जा रहा था, और अगर आपने वो चीज़ सीख ली है ना, तो बाबा आपसे यही बोल रहे हैं कि आपने अगर वो चीज़ सीख ली है तो बहुत आप लाइफ में, अपनी लाइफ में अब बहुत ऊंची उड़ान भरेंगे, क्योंकि आपने इस दर्द से बहुत कुछ सीखा है, अपनी इम्पोर्टेंस करना सीखा है, अपनी वैल्यू सीखी है, सेल्फ लव करना सीखा है, बहुत कुछ सीखा है आपने। और अगर ये कैरियर से रिलेटेड है तो आपको वैल्यू समझ में आई है पैसे की, वर्क की, तो हर चीज़ से रिलेटेड। तो अब आपको बहुत, आपने बहुत कुछ इस दर्द से सीखा है, तो बाबा आपसे यही बोल रहे हैं कि अब आप बहुत कुछ सीख, सीख चुके हैं और अब आप ऊंची उड़ान भरने के लिए तैयार हैं, ठीक है ना। फिर बाबा आपसे बोलते हैं वर्तमान में जीना है, कल भ्रांति है, केवल आज मौजूद है। तो यहाँ पे बाबा आपसे कह रहे हैं कल जो भी हुआ आपके साथ, अच्छा हुआ बुरा हुआ, वो सब भूल जाइए, ठीक है ना, और आज के साथ जिए जिए। कल में मतलब आपका पास्ट वाला यस्टरडे एंड टुमारो दोनों कल आता है, यानी कि ना आपको पास्ट में जीना है ना आपको फ्यूचर में जीना है, आपको जीना है तो सिर्फ वर्तमान में जीना है। तो यहाँ पे बाबा आपसे यही कह रहे हैं कि कल भ्रांति है, केवल आज मौजूद है। आज जो आप कर रहे हैं ना वो अच्छा कीजिए, अच्छा सोचिए, अच्छा खाइए, अच्छा पीजिए और अच्छे अच्छे से लोगों से व्यवहार कीजिए, क्योंकि वर्तमान में ही आपको जीना है। फिर उसके बाद बाबा आपसे बोलते हैं कि प्रकाश बनिए, औरों के जीवन की आशा बनिए एवं भरोसा बनिए। देखिए इस कार्ड से मुझे यही लगता है कि आपको किसी ने धोखा दिया है, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा बहुत गहरा धोखा दिया है, आप बहुत ज़्यादा पेन में हैं, तभी बाबा आपको हील करने के लिए बोल रहे हैं, बोल रहे हैं कि आपके दुखों का अंत हो रहा है, आपके कर्मों की शुद्धि हो रही है। और अब बाबा आपसे यही बोल रहे हैं कि जो आपके साथ हुआ ना, तो अब वो दूसरे के साथ मत कीजिए, उसका भरोसा बनिए। अगर आपके साथ ये हुआ है ना तो आप इससे बहुत कुछ सीखे हैं और अब आपको दूसरे का ट्रस्ट बनना है, दूसरे अब आपको समझ में आ गया है कि ट्रस्ट की वैल्यू क्या होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको ये है कि ट्रस्ट एकदम से किसी पे ट्रस्ट नहीं करना है और दूसरों के ट्रस्ट के लायक बनना है, यही आपको सिखाया गया है इन इन पेन को देकर। फिर उसके बाद आपका आउटकम आता है समर्पण। अपने मालिक एवं गुरु के प्रति अनुग्रह पूर्वक समर्पण कीजिए और उन्हें वर्तमान स्थिति से सामना करने दीजिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर बाबा आपसे यही कह रहे हैं कि आप अपने आप को सरेंडर कर दीजिए, अपने गॉड को, को अपने यूनिवर्स को आपको सरेंडर कर देना है, ताकि आप अब आपने जो चीज़ें ना, जो आपका पेन है, दुख है, दर्द है, आपने उन्हें सरेंडर कर दिया ना, तो आप फ्री हो जाओगे, ठीक है ना। कोई मन पे बोझ नहीं रहेगा, कोई भी दिमाग में कुछ गलत नहीं चलेगा, क्योंकि आप सब ऑटोमेटिकली आपने सब सरेंडर कर दिया है बाबा को, अपने गॉड को, अपने यूनिवर्स को। तो यहाँ पर आपको सरेंडर कर देना है और प्रेजेंट में जीना है कि मैं आज तो खुश हूँ, मुझे आज किसी भी कंडीशन में खुश रहना ही है, भाड़ में जाए कल, यस्टरडे हो या टुमारो हो, ठीक है ना गाइस। तो अगर आपको मेरी ये रीडिंग पसंद आती है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। ये था फर्स्ट पाइल की रीडिंग, ठीक है ना। Bye bye.
सेकंड बाबा आपको गाइडेंस दे रहे हैं पीड़ा। पीड़ा से गुजर कर ही महानतम आत्माएँ अधिक उन्नत होती हैं। ये तो बिल्कुल ठीक है ना, जब आपको दुख होता है ना तभी आप बहुत कुछ सीखते हैं। कहते हैं ना कि दुख ही बहुत कुछ चीज़ें सिखा देता है। तो बाबा भी आपसे यही कह रहे हैं कि आपको जो वो पीड़ा दी जा रही है ना, जो आपको दुख दर्द दिया जा रहा है, चाहे वो आपका कैरियर से लेकर कोई स्ट्रगल हो, चाहे आपकी रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम हो, वो सिर्फ इसीलिए दी जा रही है आपको ताकि आप अपने आप को खड़ा कर सके। आपको उन्नत करने के लिए ही आपको ये दर्द दिया जा रहा है, क्योंकि दर्द ही एक ऐसी चीज़ है जो बहुत सारे लेसन्स हमको सिखा के जाता है, ठीक है ना। तीसरा आपके लिए बाबा गाइड कर रहे हैं जीवन उद्देश्य। इस धरती की रखवाली करना तथा प्रकाश कार्य सेवक बनना, यही आपके जीवन का उद्देश्य है। तो बाबा आपको आपका उद्देश्य भी बता रहे हैं कि आपकी लाइफ का पर्पस क्या है, ठीक है ना। अब इसके लिए ये नहीं है कि आप सब कुछ छोड़ के आ, लग जाएं रखवाली करने। इसका मतलब ये है कि आप अपनी, अ, अपनी लाइफ का कुछ पार्ट ना, अ, इन सब चीज़ों में भी दीजिएगा, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि सब कुछ छोड़ छाड़ के आपको इस, अ, तरफ जाना है। आपको अपनी लाइफ का, अगर सपोज दिन में 24 घंटे होते हैं ना, तो आप अगर 10 मिनट्स भी किसी की सेवा करने में लगाएंगे तो वो बाबा तक पहुंचेगा आपका, ठीक है ना। तो बाबा आपसे यही बोल रहे हैं कि दूसरों की रखवाली कीजिए। अब इसमें बाबा पशु पक्षी इंसान सब लोगों को लाते हैं, ठीक है ना। फिर चौथा बाबा कहते हैं जीवनावधि। हर रिश्ते की एक जीवनावधि होती, होती है, समय के साथ वह समाप्त होती है, ठीक है। इस कार्ड को देखकर मुझे यही लगता है कि आपकी रिलेशनशिप से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम चल रही है और बाबा आपसे यही बताना चाह रहे हैं कि देखिए हर रिश्ते की, इवन हर एक इंसान की भी एक जीवन की अवधि होती है कि अगर वो उसको उसकी लाइफ है तो वन टू सिक्सटी है, वन टू सेवेंटी है, वन टू ट्वेंटी फाइव है, तो हर इंसान की भी लाइफ की ना एक अवधि होती है। उसी तरह एक रिलेशनशिप की भी अवधि होती है। तो हो सकता है कि आप जिस रिलेशनशिप में हो उसकी जीवन अवधि समाप्त हो गई हो और बाबा आपको यही समझाना चाह रहे हैं कि हर रिश्ते की एक जीवन अवधि होती है और समय के साथ वो समाप्त होती है। अब ये ऐसा नहीं है कि आप ये बोले, सोचे, माइंड में सोचे कि अरे मेरा लाइफ में तो मतलब चला ही गया, मेरा पार्टनर चला गया मुझे छोड़ के, मतलब हमारा यहीं तक का जीवन था। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये भी हो सकता है कि बाबा आपको ये मैसेज देना चाह रहे हैं कि आपकी जो जीवन अवधि है ना, जैसे अभी आप पहले थे फेज में थे, सुख थे, फिर उसके बाद अभी जो है आप सेपरेशन में हैं या दुखी हैं इस, इस रिलेशनशिप में, लेकिन उसके बाद गुड चीज़ें आएंगी आपकी लाइफ में, अच्छी चीज़ें आएंगी। तो बाबा आपको बोल रहे हैं हर रिश्ते की एक जीवन अवधि होती है, अगर वो दुख आया है तो अब सुख का भी टाइम आने ही वाला है, बस जस्ट वेट कीजिए, लेकिन पॉजिटिव, पॉजिटिविटी के साथ।
बाबा नेक्स्ट कहते हैं आपसे उदी की ताकत। मेरे द्वारा दी गई उदी आपके सभी भावनिक तथा शारीरिक व्याधियों को स्वस्थ करेगी, ठीक है ना। तो बाबा आपको बोल रहे हैं उदी की ताकत। उदी को तो आप सभी, अगर आप sai baba पे बिलीव करते हैं ना तो आप उदी को तो समझते ही होंगे, लेकिन आप लोग ये सोच रहे होंगे कि मैम हम लोग उदी कहाँ से लाएं, अभी तो हम लोग शिरडी में नहीं हैं, हमारे जहाँ हम रहते हैं वहाँ sai baba का कोई टेम्पल नहीं है। लेकिन आपने बाबा की कथाएँ सुनी हो तो आपको पता हो ना कि बाबा की जो उदी है ना आपको, वो जैसे आप वो अगरबत्ती भी जलाते हैं ना, उसकी भी जो एशेज होती है ना वो उदी जैसी होती है। तो उसमें अगर आप बाबा का नाम लेकर उसे भी अपने माथे पे लगाएंगे ना तो उसमें भी वही पावर होगी जो बाबा की उदी में होती है। बस उसमें बाबा का नाम लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। और बाबा आपसे यही बोल रहे हैं कि मेरे द्वारा दी गई वो उदी, तो वो जो अगरबत्ती की जो राख है, वो एशेज हैं, वही आपकी सभी भावनिक भावनिक तथा शारीरिक व्याधियों को स्वस्थ करेंगी। तो आपकी हील करेगी वो उदी, आपको मेंटली मतलब स्ट्रॉन्ग करेगी, ठीक है ना। तो उसे आप यूज़ कीजिएगा, करा कीजिएगा। नेक्स्ट बाबा बोल रहे हैं प्रकाश बनिए, औरों के जीवन की आशा बनिए एवं भरोसा रखिए, बनिए, ठीक है ना। तो इसमें बाबा बोल रहे हैं प्रकाश बनिए। देखिए आप क्या होते हैं ना, इत, इतने सारे प्रॉब्लम्स में आकर ना बहुत कुछ भूल जाते हैं। सेल्फ हील करना, सेल्फ लव करना, जो आपसे प्यार करते हैं उन्हें प्यार देना, ठीक है ना, वो सब चीज़ें आप भूल जाते हैं अपनी परेशानियों के सामने, बट आपको वो नहीं करना है। तो बाबा आपको यही बोल रहे हैं कि आप जो आपसे प्यार करता है ना, आप उसकी लाइफ में प्रकाश लाइए, ठीक है ना, आशा बनिए, कुछ करके दिखाइए। यही बाबा आपको यहाँ पे गाइड कर रहे हैं। एंड नेक्स्ट आपको बाबा गाइड कर रहे हैं आसक्ति। भौतिक जगत में आपके कर्तव्यों और भूमिका के प्रति आसक्ति के बावजूद अपने आत्मिक उद्देश्य के प्रति जागरूक रहिए। मीन्स बाबा आपसे बहुत ही क्लियर कट बोल रहे हैं कि आप मेडिटेट कीजिए, ठीक है ना, सेल्फ हील कीजिए, सेल्फ लव कीजिए। बाबा आपसे यही बोलना चाह रहे हैं, यही गाइड करना चाह रहे हैं। पहले आप अपने आप को स्टेबल कीजिए, अपने आप को हील कीजिए, उसके बाद ही आप नेक्स्ट स्टेप बढ़ाइए। तो ये थी फर्स्ट पाइल, जिन्होंने रेड पाइल, ये रेड बुद्धा चूज किया था, उनकी गाइडेंस बाबा की तरफ से। अगर आपको मेरी रीडिंग पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है ना। और मेरे चैनल का नाम क्या है, hinditarotdeck 222। Bye bye. Hello guys, so जिन्होंने ये सेकंड पाइल, ये ग्रीन पाइल, ये ग्रीन बुद्धा चूज़ किया है, अब उनकी रीडिंग करने के लिए हम स्टार्ट करते हैं। तो अनंत कोटि राजाधिराज योगीराज परब्रह्म श्री सच्चिदानंद सच्चिदानंद श्री साईनाथ महाराज की जय। चलिए मैं यहाँ पे सात कार्ड निकालूंगी क्योंकि फर्स्ट पाइल में सेवन कार्ड्स ही निकले थे।
ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। चलिए, तो आप लोगों के लिए सेकंड पाइल जिन्होंने ग्रीन बुद्धा चूज़ किया है, ठीक है ना, उनकी रीडिंग में बाबा आपको गाइड कर रहे हैं मौन। मौन की भाषा सीखिए, हजारों शब्दों से भी ज़्यादा वो कारगर है। तो बाबा आपसे बोल रहे हैं कि आपकी जो कंडीशन चल रही है ना, चाहे वो किसी भी चीज़ को लेकर चल रही है, आप उसमें शांत रहिए और शांति से उसमें आगे बढ़िए। क्या होता है ना, कई बार चाहे वो कैरियर से रिलेटेड हो, चाहे वो रिलेशनशिप से, लव लाइफ से रिलेटेड होता है, हम इतना ज़्यादा ओवर थिंक कर लेते हैं या दूसरों से इसके बारे में इतना डिस्कस करते हैं, बिल्कुल मत कीजिएगा। बाबा आपसे बोल रहे हैं आप शांत रहिए और इसमें से निकल जाइए, ठीक है ना। अगर आप ज़्यादा इस बारे में डिस्कस करेंगे ना तो वो आपके माइंड में इतना चढ़ जाएगी वो चीज़ कि आप उस चीज़ को ना मैनिफेस्ट करना स्टार्ट कर देंगे। तो उससे बेहतर यही है कि आप मौन रहिए अपनी कंडीशन में, ठीक है ना। फिर उसके बाद बाबा बोल रहे हैं भरोसा और आस्था, आपके भय तथा चिंता से भी मजबूत आपकी आस्था हो। तो बाबा आपसे बोल रहे हैं, देखिए सबकी लाइफ में स्ट्रगल चलते हैं ना, तो बाबा आपसे बोल रहे हैं आपकी लाइफ में भी स्ट्रगल आया है, चाहे वो किसी भी चीज़ को लेकर आया है, लेकिन आपको यहाँ पर भय और चिंता से भी मजबूत अपनी आस्था को रखना होगा, ठीक है ना। और वो बाबा कहते हैं ना श्रद्धा एंड सबरी, तो बाबा आपसे यही बोलना चाह रहे हैं श्रद्धा एंड सबरी रखिए, आपकी लाइफ में सब कुछ बहुत बढ़िया होगा। और इनफैक्ट नेक्स्ट कार्ड भी यही आया है कि सब ठीक है। बाबा आपसे बोल रहे हैं पहुँचे हुए उन्नत स्तर के गुरुओं में से एक आपका मार्गदर्शन तथा रक्षा कर रहा है। तो इतने सारे जितने जो भी आप गॉड, जिस भी एंजल्स को, जितने जिस भी यूनिवर्स को मानते हैं ना, तो वो सब आपकी आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, आपकी सिचुएशन में आपको गाइड कर रहे हैं। बस आपको फील करने की बहुत ज़रूरत है। क्या होता है ना कि आप इतने परेशान हो जाते हैं, आपके सामने इतना प्यार होता है, इतनी ब्यूटीफुल दुनिया होती है ना, आप उसको सबको भूल जाते हैं और बस एक कमरे में बैठकर रो रही हैं। बाबा कह रहे हैं उसकी जगह आप ये सोचिए मेरी लाइफ में तो सब ठीक है यार, मैं क्यों इतना परेशान हो रहा हूँ या हो रही हूँ, ठीक है ना। तो यही कह रहे हैं कि हम सब आपके साथ हैं, बाबा कह रहे हैं हम सब आपके साथ हैं, सब खड़े हैं आपके साथ, बस आप हमारी तरफ बढ़िए तो सही, आगे तो बढ़िए। यही यहाँ पर बाबा आपसे कहना चाह रहे हैं।
नेक्स्ट बाबा आपसे कह रहे हैं, स्वयं को स्वेच्छा से बाबा को सौंप दीजिए, अपनी अभिलाषित कहानियों को नहीं। देखिए ना, बाबा फिर यही बात आपसे कह रहे हैं, शायद आप उनको बाबा से अपनी बाबा को या गॉड को मान ही नहीं रहे हैं। क्या होता है ना, परेशानी में हम सोचते हैं गॉड वॉड कुछ नहीं होता है, लेकिन बाबा कह रहे हैं मैं तो हूँ तुम्हारे साथ, बस तुम ही तो अपनी तरफ से हाथ नहीं बढ़ा रहे हो। तो आप अपनी तरफ से हाथ बढ़ाइए बाबा की तरफ, और बाबा देखिए कैसे आपको मार्ग दिखाएंगे और आपको आगे ले जाएंगे। आपके गॉड, आपके एंजल्स कैसे आपको आगे ले जाएंगे, ठीक है ना गाइस। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी आप एक बात देखिए, छोटा बच्चा होता है ना, वो अपनी माँ को कैसे अपने आप को छोड़ देता है, उसे उसे पता ही नहीं होता कि मैं गिर जाऊंगा, उसे ये होता है कि मेरी माँ मुझे संभाल लेगी। ठीक उसी तरह से बाबा बोल रहे हैं कि तुम मुझे छोड़, मेरे पे सब कुछ छोड़ दो और बस भूल जाओ, एक छोटे बच्चा बन जाओ, ठीक है ना। स्वेच्छा से छोड़ दो बाबा, बाबा के ऊपर सारी प्रॉब्लम्स को। नेक्स्ट बाबा गाइड कर रहे हैं आपको उत्सव, खुश खबर, उत्सव मनाने का समय आ गया है। वाओ, वेरी ब्यूटीफुल गाइस। तो बाबा आपसे कह रहे हैं कि देखिए ना, वो कह रहे हैं अपनी सारी परेशानियां भूल जाओ यार, मैं हूं तुम्हारे साथ, और तुम सेलिब्रेट करो, बस सेलिब्रेट करो और सारी परेशानियां, सारी चिंताएं, शांत रहो, आस्था रखो, मुझ पर विश्वास रखो और फिर सेलिब्रेट करो, उत्सव मनाओ, क्योंकि अब उत्सव मनाने का टाइम आ गया है। नेक्स्ट बाबा आपको गाइड कर रहे हैं समर्पण। अपने मालिक एवं गुरु के प्रति अनुग्रह पूर्वक समर्पण कीजिए और उन्हें वर्तमान स्थिति से सामना करने दीजिए। देखिए अभी तक जितने मैंने कार्ड्स पढ़े हैं ना बाबा की साइड से, मुझे ऐसा लग रहा है कहीं ना कहीं गाइस कि आप लोग ना गॉड पर, अपने गॉड पर, अपने एंजल्स पर या बाबा पर, जिस भी गॉड को आप मानते हैं ना, उन पे विश्वास करना आपके लिए थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है अपनी सिचुएशन की वजह से। पर बाबा आपसे बार बार हर कार्ड में बोल रहे हैं सब ठीक है, भरोसा रखो, मुझे सब छोड़ दो, आप ना सरेंडर कर दो। बाबा आपसे बेसिकली कह रहे हैं सरेंडर कर दो, लेट गो कर दो अपनी सिचुएशन को, प्रॉब्लम मत देखो, कुछ मत सोचो, बस सरेंडर कर दो और अपनी लाइफ को जियो, ठीक है ना, हर बार। और आप शायद यही मिस्टेक कर रहे हैं, इसीलिए बाबा आपसे बार बार यही बात कह रहे हैं, ठीक है ना। एंड नेक्स्ट बोल, बाबा बोल रहे हैं रूहानी गुट समूह। रूहानी समूह से कोई व्यक्ति अगर आपकी मदद करने की कोशिश करे तो उसे स्वीकार कीजिए। क्या होता है ना, हम ट्रस्ट करना भूल जाते हैं अपनी प्रॉब्लम में ना, हम ट्रस्ट करना भूल जाते हैं। तो बाबा आपको यही बोल रहे हैं, ट्रस्ट करो, दूसरों पे ट्रस्ट करो, मुझ पर ट्रस्ट करो, अपने पेरेंट्स पे ट्रस्ट करो, अपने ब्रदर सिस्टर, अपने जो प्यार कर रहे हैं ना उन पे ट्रस्ट करो, वो सब आपकी हेल्प करने के लिए यहाँ पर है। आपसे आपसे कुछ लेने के लिए नहीं है, वो सिर्फ आपकी हेल्प करने के लिए हैं और आप उनसे उनकी हेल्प लीजिए, ठीक है ना गाइस। तो ये सेकंड पाइल जिन्होंने ये ग्रीन बुद्धा चूज किया था उनकी रीडिंग थी, उनके लिए बाबा की गाइडेंस थी, उनके लिए उनके गॉड की गाइडेंस थी। और अगर आपको ये मेरी रीडिंग पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं और अच्छी अच्छी वीडियोस आपके पास ला सकूँ। और मेरे चैनल का नाम तो आपको पता ही है, hinditarotdeck 222। Bye bye. Hello pile number 3, कैसे हैं आप सभी लोग? तो जिन्होंने ये येलो पाइल चूज़ करी है उनकी रीडिंग हम स्टार्ट करते हैं कि बाबा उनसे उन्हें क्या गाइडेंस देना चाहते हैं, उन्हें क्या कहना चाहते हैं, ठीक है ना। सो अनंत कोटि राजाधिराज योगीराज परब्रह्म श्री सच्चिदानंद साई गुरु महाराज की जय। मैं यहाँ पे 6 कार्ड्स आपके लिए, 7 कार्ड्स निकालूंगी क्योंकि स्टार्टिंग की 2 पाइल में भी सेवन सेवन कार्ड्स आए थे, ठीक है ना। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। ओम साई नमो नमः। आई होप आपको ये कार्ड्स दिख रहे होंगे। <clears throat> चलिए, जिन्होंने ये येलो बुद्धा सेलेक्ट किया है उनकी रीडिंग करते हैं कि उनसे उनके गॉड, उनके बाबा क्या कहना चाहते हैं। <clears throat> सॉरी, आसक्ति। <clears throat> भौतिक जगत में आपके कर्तव्यों और भूमिका के प्रति आसक्ति के बावजूद अपने आत्मिक उद्देश्य के प्रति जागरूक रहिए, ठीक है ना। तो बाबा आपसे कह रहे हैं, हो सकता है ना कि आप को इनर वर्क करना है, ठीक है ना, मेडिटेट करना है। और बाबा आपसे इनफैक्ट देखिए ना, नेक्स्ट कार्ड भी ध्यान का ही आया है, तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि यहाँ पे बाबा आपसे कह रहे हैं कि आप बाहरी जगत को मत देखिए कि मेरे पास क्या है। हो सकता है ये कैरियर से रिलेटेड कोई किसी आप लोगों की कोई प्रॉब्लम चल रही है, तभी ये चीज़ आई है कि आप ना बहुत ज़्यादा मतलब मेटेरियलिस्टिक हो रहे हैं, ठीक है ना। तो बाबा आपसे बोल रहे हैं इतना मेटेरियलिस्टिक मत होइए, बाहर की चीज़ों को देख कि देखने के बजाय अंदर की चीज़ें देखिए कि आपको क्या मिल रहा है। क्योंकि हम यहाँ पे जितनी भी सोल यहाँ पे हम आते हैं ना, वो बेसिकली हम कुछ ना कुछ हमारा कोई मोटिव होता है यहाँ आने का, और बाबा आपको यहाँ पर वही समझा रहे हैं कि आपके यहाँ आने का मोटिव जो है ना उसे ध्यान में रखिए और उसके लिए आगे बढ़िए, उसके लिए वर्क कीजिए। और उसके लिए आपको आप बोलेंगे कि मैम हमें पता है कि हम, हम किस पर्पस से यहाँ पर आए हैं, तो उसके लिए आप ध्यान कीजिए, ठीक है ना। सबका मोटिव, हर सोल का मोटिव अलग-अलग होता है और इसीलिए बाबा आपको नेक्स्ट गाइड कर रहे हैं कि आप ध्यान कीजिए, जप कीजिए और प्रार्थनाएं कीजिए। आपकी प्रॉब्लम्स तो यूं चुटकियों में ख़त्म हो जाएंगी, बस आपको ट्रस्ट करना होगा, ठीक है ना। थर्ड बाबा आपको गाइड कर रहे हैं शिव शक्ति आपके भीतर मर्दाना तथा स्त्री ऊर्जाओं को संतुलित कीजिए। तो बाबा आपको बोल रहे हैं अगर आप मेल हैं तो आप आपने अंदर फीमेल की एनर्जी फील कीजिए, अगर आप फीमेल हैं तो मेल की एनर्जी फील कीजिए। इसका मतलब ये है ना कि हम लोग जो होते हैं ना, हम अपने आप में ही पूर्ण होते हैं, ठीक है ना। हम दूसरों को ढूंढना स्टार्ट कर देते हैं, ये मेरी हेल्प करेगा, ये नहीं होगा, मैं इस पे को डिपेंडेंट हूँ, वो सब भूल जाइए, बिल्कुल भूल जाइए गाइस, क्योंकि ना हम अपने आप में ही पूरे हैं। हम अकेले आए हैं, अकेले जाना है और अकेले ही रहना है, ठीक है ना। अगर कोई हमारे साथ आता है तो मोस्ट वेलकम यार, लेकिन हम लोगों को ना अपनी लाइफ अच्छे से जीनी है, सेल्फ लव करके जीनी है। हम लोग जब आए थे हमें पता था कि हमारी लाइफ में कौन आने वाला है, क्या कैरियर हमें कर, हम करेंगे, तो आप इतना क्यों प्रॉब्लम में होते, मतलब फंसते हैं। बाबा कह रहे हैं हम दोनों हैं, हम प-, अपने आप में ही पूरे हैं, तो हम दूसरे को अपने आप को पूरा करने के लिए क्यों ढूंढ रहे हैं, ऐसा बिल्कुल मत कीजिए, ठीक है ना। नेक्स्ट बोल रहे हैं आप अद्वितीय हो, आपका सफ़र अनोखा है, किसी और से स्वयं की तुलना मत कीजिए। देखिए ये बात तो बिल्कुल ठीक है, बाबा बिल्कुल सही बोल रहे हैं कि आप दूसरों से कंपेयर कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि यार मेरी लाइफ में प्रॉब्लम है, वो तो देखो कितना अच्छे से रह रहा है, यार मेरी लाइफ में इतने स्ट्रगल है, देखो ना उसका कितना अच्छे से कैरियर बढ़ रहा है। वो बिल्कुल मत कीजिए, ठीक है ना। आपका सफ़र अपने आप में अनोखा है, तो आपको अपना सफ़र खुद तय करना है और उसे आपको अनोखा तो खुद ही बनाना होगा, कोई दूसरा नहीं बनाएगा। उसने अपने सफ़र को अनोखा बनाया है, आपको अपने सफ़र को अनोखा बनाना है, लेकिन उससे दूसरे से किसी चीज़ के लिए कंपेयर नहीं करना है, ठीक है ना। नेक्स्ट बाबा बोल रहे हैं भरोसा, धैर्य रखिए, धीरज धरिए, आपके पास उत्तर ना हो तब भी इंतज़ार कीजिए और भरोसा रखिए। देखिए ना, कई बार हम होते हैं ना, हम बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में होते हैं, क्या मुझे जॉब मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्या मेरा रिलेशनशिप बेटर होगा, क्या मेरी लाइफ में सब सही होगा। इन सब चीज़ों को पूछने से बेटर ऑप्शन है ना उनका, मतलब आपके पास ऑलरेडी, मतलब आपके पास उसका आंसर नहीं है, हमको पता है आपके पास उसका आंसर नहीं है, पर उसके लिए इतना वरीड मत होइए, पेशेंस रखिए, भरोसा रखिए और ये बोलिए हाँ जो मेरा है वो मेरा ही है, किसी और का हो ही नहीं सकता। ये जॉब अगर मेरी है ना तो ये मुझसे कोई छीन ही नहीं सकता।
ओवर कॉन्फिडेंस नहीं है ये आपका गाइस, ये सिर्फ ये है आपका ट्रस्ट, ठीक है ना। ओवर कॉन्फिडेंस नहीं, आपका ये कॉन्फिडेंस और ट्रस्ट है, ठीक है। यही बाबा आपसे कह रहे हैं, आप अपने कॉन्फिडेंस को लूज मत कीजिए, ट्रस्ट कीजिए सिचुएशन को लेकर और अपने गॉड को लेकर, ठीक है ना। नेक्स्ट बाबा आपसे कह रहे हैं, स्वेच्छा से स्वयं को स्वेच्छा से बाबा को सौंप दीजिए, अपनी अभिलाषित कहानी को नहीं। तो बाबा आपसे यही बोलना चाह रहे हैं कि अपने आप को बाबा को सौंप दो, मैं हूँ तुम्हारे लिए, ठीक है ना। लेकिन अपनी जो प्रॉब्लम्स है ना उसको मत सौंपिए, बाबा कह रहे हैं। मेरे अब बच्चा, छोटा बच्चा होता है ना, वो अपने आप को ही तो सौंपता है, कोई उसके पास कोई स्टोरी थोड़ी ना होती है, ऐसा है वैसा है वैसा है, वो मत कीजिए, सिर्फ अपने आप को छोड़ दीजिए। बाबा या गॉड, मैंने आप पे सब कुछ सौंप सौंप दिया है, आपको जो जैसा मेरे लिए सही लगेगा आप वही मेरे लिए करेंगे, करते आए हैं और कर रहे हैं, बस इतना ही तो बोलना है और इसी की प्रैक्टिस करती रहनी है। नेक्स्ट बाबा का आया है तीन मंत्र, अच्छी सोच रखिए, अच्छे शब्दों का उपयोग कीजिए और अच्छे कार्य कीजिए, आज नहीं तो कल यही सब आपके जीवन में लौट आएंगे, ठीक है ना। मैंने अभी आपको तीन वर्ड्स बताए, यही बताया कि आपको यही बोलना है कि आपने जो मेरी लाइफ में मुझे जो दिया है उसके लिए ग्रेटिट्यूड कीजिए, थैंक यू बोलिए। अगर आप आज बाबा को थैंक यू बोलेंगे, इस यूनिवर्स को थैंक यू बोलेंगे, तो लौट कर यही आपके पास आएगा गाइस। तो ये थी pile 3 की रीडिंग जिन्होंने येलो बुद्धा चूज़ किया है। और अगर आपको मेरी ये रीडिंग पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए गाइस। और मेरे इस चैनल का नाम है hinditarotdeck 222। Bye bye.